Hello and welcome, welcome back to my channel, मैं हूँ अनिपान और मैं आज फिल्म उनके रात में Current Feelings के वीडियो लेके हाया हूँ, तो प्लीज इस वीडियो को इन तक देखिए अगर पसंद आया तो लाइक कर दीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए Current Feelings के वीडियो जैनल लीडिंग होने वाला है, तो जो जो चीज रेजोनेट करेंगे वही चीजों को ले लीजिए, बाकी चीजों को छोड़ दीजिए तो देख लेते हैं कि आपके परसन अभी क्या सोच रहे हैं, यह Fast Person हो सकता है, Present Person हो सकता है और इसके साथ साथ Animal Spirit के Message भी आप लोगों को मिल जाएंगे, लेट सी, पेज पेंटिकल्स, ओके, पेज अफ कोईन्स, उसके बाद वर्ल्ड, और उसके बाद, देखता हूं, वाव, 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 कि जो person है, ये मेरे ख्याल से दो person हो सकता है, दोनों person के energy देख रहा हूं, एक person को जो आप नहीं चाहते हो, जो आपके साथ contact करने के लिए बहुत कोशिश कर रहे हैं, लगबग ये person को आप उतना जदा पसंद नहीं करते हो, बट ये एक ऐसे person है, जिसको आपको पता है कि आपको contact करना चाहिए, बट फिर भी आपको contact नहीं कर रहे हो, क्योंकि आपको किसी दूसरे person के उपर पसंद है, बट जिस person को आप crave कर रहे हो, जिस person को आप चाह रहे हो, मिलने के लिए, जिस person के साथ communicate करना चाहते हो, वो person किसी दूसरे person के उपर busy है, तो मैं देख सेक्त ह करता हूं यहां पर जो बहुत immature तरीकिये से आपके साथ बीहव करते हैं कि एक बार बोलता है कॉल करूंगा यह फिर कॉल नहीं करता है और आपके situations में बहुत दुबिदा में हो कि यह person सच में आपके सामने आएंगे के नहीं तो यह person बहुत जदा mood swings करा रहे यह person आपका energy को drain करा रहे आप इस person के बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हो बड़ कुछ नहीं होता है तो आपको ऐसा लग गया है कि इस person से सोचना ही बेकार है और आपके से बहुत सारे लोग इक नए-नए person के साथ मिले हो और यह गया प्रोबावल करनेकशन है और यह नयए person आपके बारे में सोच रहे हैं यह अपके person है और यह आपके लिए efforts दे रहे तो हो सकता है आपके person जो नए जिसके person के साथ आप जुड़े हो, ये person के साथ आपका कुछ बनेगा, तो मैं देख सकता हो कि आने वाले दिनों में commitment कैसा होगा, future कैसा होगा इसके बारे में ये बहुत जादा सोच रहे हैं और हो सकता है कि कोई एक ऐसे तगड़े past, जिस person को आप अभी भी भूल नहीं पाए हो, और वो भी आपको भूल नहीं पाए हो, येस आप दोनों तो committed नहीं हो पाए हो, बट अभी भी उसको याद आ रहे हो, आपको miss करे, अगर आप लोग reconciliations के लिए वेट करे हो, तो world card and the page of funds एक significant card है, कि जिन person को आप twin flame मानते हो, हो सकता है third party के वज़े से वो आपको छोड़ दिया था हो सकता है, ये बत्तमी से आपके साथ पेश आया था, आपको call नहीं किया था cut किया था, message ना करने के लिए बोला था, हर जगे से block किया था, एक ऐसे person के energy, जो आपको miss कर रहे, क्योंकि उसको सबसे ज़्यादा जरूरत आप हो रहे हो और अभी इस टाइम पे आप नहीं हो उसके सामने, ये गंदा तरीके से वो आपको miss कर रहे मेरे क्यासे ये उनके कर्मा है, क्योंकि ये ही person आपको दूर भगाए थे, और आप तहे दिल से ये बोले थे, कि एक दिन आपको ऐसा दिन देखना होगा, जिस दिन आपको मेरे जरूरत होंगे और मैं नहीं होंगा, तो एक ऐसे person, हाला कि ये person को आप इतना पैयार करते हो, कि ये person कभी भी आपके सामने आएंगे, तो आप उसको रुखने ही कि ऐसा क्या हो गया, कि आप साड़िनली बदल गया कि आपके life में कोई नहीं आये है कि आप अभी भी उसको उतना ही प्यार करते हो, क्यों आप बात नहीं करना चाहते हो, क्यों आप आगे नहीं बढ़ना चाहते हो तो inquisitiveness है किसी-किसी के लिए ego के पहार है कि अभी भी यह आपको block करके रखा है और यह यह देखना चाहते है कि कितना दिन और यह आपको block करके रख सकता है, हाला कि यह दूसरे person के पास जाने के कोशिश किया बट नहीं हो पाया, third party भी इनको kind of कुछ मदद नहीं कर पाया आपसे call, block करने के बाद यह social media पे गया और किसी दूसरे person के साथ random बात करने की पोशिश किया कुछ फायदा नहीं हुआ और वो अभी किसी से बात नहीं करना चाहते बहुत सदा depressed है बट depression के कारण और जड़ वो लोगे और मैं आप लोग को भी थोड़ा सा दोस दूँगा क्योंकि देखो आप लोग इतना साथा codependent हो गए थे कि यह relationship पे कुछ मजा ही नहीं था यह relationship one-sided था और आप उनको cheese कर रहे थे वो आपको नचा रहा था और आप ऐसे ऐसे चलते रहे एक दिन अचानक ऐसा हुआ जो cheese का पड़र था और उसी के वज़े से ही आप दोनों अभी भी call नहीं कर रहे हो हला कि इतना ड़ड़र के जीने का कोई फायदा नहीं होता है डिरेक्टी आप इसको प्यार करते हो यह कोई ऑनी अनी यानी के प्याज नहीं है यह आपका प्यार है तो यह अगर आपको इतना रूलाता है तो फ्यूचर में क्या होगा तो definitely आप इनको control करना सीखिए, no बोलना सीखिए जो चीज़ देख रहे हो कि नहीं सही नहीं हो रहे है कब आप उनको sorry बोलोगे कब आप उनको माफी माँगोगे कब आप उनको approach करोगे और यह खुद ही आपको block करके रखा है तो कैसा यह है, तो मतलब क्या है यह person जो सोच रहे है, इसका कोई मतलब proper, authentic intention नहीं है यह आपको unlock भी कर देंगे यह आपके साथ जुड़ भी जाएंगे बट यह जो दिन था, इसको याद रखना होगा कई कबार गुस्से में लोग सच बोलते हैं, तो इस चीज को आप गौर कीजिए अभी animal spirit की आप message दे रहे है आप लोग को थोड़ा सा देख लेता हूँ देखो, the hot spirit है, यह एक टॉरस वर्गों के प्रिकन से मदद आ रहा है आप लोड को stability आ रहा है relationship है, यह person आपके life से अचानक चला गया था बट इस person के आने के बाद ही आपके life में बहुत ज़दा उन्नती हुए है शायद job मिला है, शायद आप motivate हुए हो, शायद आप कुछ सीखे हो तो यह हो सकता है कि बहुत गंदे तरीके से आपको treat किया है बट आपको life lesson इन्ही से ही मिला है तो इस person से आप जो सीख मिला है उसको follow करो third eye के उपर focus करो, meditate करो, इसके साथ manifest करो इसको manifest करो, आसानी से यह आपको बात करेंगे और आप लोगों को खुद को भी थोड़ा सा समलना होगा emotion बहुत high है, बहुत ज़्यादा रोए हो तो ऐसा मत रोया करो, strong हो जाओ और खुद को, खुद की emotions को control करना सीखो बहुत दूर जाना है, life इतना short नहीं है तो अगर आप यह सोचते हो के बहुत ज़्यादा बहुत ज़्यादा देख लिए हो बहुत ज़्यादा देख लिए हो नहीं, खुशी आने ही वाले है थोड़ा सा courageous रहो, थोड़ा सा positive रहो you are very close to achieve your goal देखो, यहाँ पर आया है the octopus spirit octopus spirit मतलब networking यह person बहुत ज़्यादा popular है, तो इसको कुछ फरक ही नहीं पढ़ रहा है और आपको universe बोल रहे कि आपको अभी बक्त है कि आप दूसरे तरीके से आप खुद को motivate कर सकते हो या तो tarot reading करो, या फिर tarot seekो या फिर कोई भी astrological remedies follow करो या फिर लोगों से बात करो कुछ ना कुछ करके busy हो ना सीख जाओ the moment you will get busy आपको वो need नहीं आएगा तो आपको अपना passions को ढूणना है similarly, अगर आप creative person हो तो आप अपने creativity को लेके क्यों busy नहीं हो पा रहे हो क्योंकि और आप अगर और दो से तीन दीन अगर आप यही thoughts लेके आगे बढ़ोगे तो आप depressed हो पाओगे मेरे क्यास यह water energy है तो काफी जादा रोना मैं देख सकते हो कि बहुत जादा रोए हो आज या फिर बहुत जादा रोना आ रहा है सीन जैसे आप एक्सपेक्टी है यह वैसा नहीं हुआ बहुत जादा डेप्रेशन और मिसांडरस्टैंडिंग्स हुआ है थर्ड पार्टी का influence यह फिर पास्ट का influence यह फिर फैमिली का influence यह फिर आउटसाइडर से influence है किसी किसी के addiction एक बहुत बड़ा कारण बन जा रहे है relationship का तो आप लोग जादा fade up हो गए हो कि आपको breakthrough चाहिए बट breakthrough नहीं मिल रहा है बट यहां पर थोड़ा सा आपको hold कीजिए अपने emotions को control कीजिए क्योंकि कोई person आपको unexpected तरीके से propose कर सकता है यह फिर express कर सकता है आपके feelings कि नए old कोई भी हो सकता है यहां पर आता है outer spirit oh my god तो मैं देख सकता हूँ कि new beginning definitely outer spirit मतलब घर बसाना है तो हो सकता है कि आपको एक नए person मिल जाएगा हो सकता है आपको इनए person manifest कर रहे हो या फिर आप single हो और यह current feelings देख रहे हो तो हो सकता है कि आपके past भी इसी वक्त आपके बारे में सोच रहे कोई person का regret है बहुत ज़रा guilt feeling है जो आपको तड़ पाए थे जो आपको promise किये थे कुछ और नहीं कर पाए और उस guilt feeling को लेकि वो बापस आ रहे हो सकता है कि आपके साथ physical intimacy करने के लिए और घरवसा आने के लिए यह फिर सचा प्यार से कोई आ रहा है from your past और मैं outer spirit से एक ही बोल सकता हूँ कि घर हमेशा दो लोगों के beach का सुपून जो होता है जो happiness जो होता है उनसे बनता है पैसा, power इन सब से घर नहीं बनता है तो चाहे दोनों दोनों को कितना भी hate कियो ना कर रहे हो बट प्यार किये ते इसलिए ना hate कर रहे हो so forgive करना सीखो नहीं तरीके से सोचना सीखो नहीं तरीके से जीना सीखो और most importantly हसना सीखो because आप लोगों को forgive करना ही है और restart करना है life को बहुत sad नहीं होना है कोई person आपके बारे में सोच रहे हो आएंगे और मेरे कहल से strong हो जाओ ठीके थोड़ा सा strong हो जाओ positive हो जाओ that is it और जादा आप बोलूंगा नहीं बहुत बड़ा वीडियो हो गया शायद I hope आप लोग वीडियो को पसंद करे होगे and अगर पसंद करे होगे तो please comment box पे I love my soulmate या फिल thank you soulmate जो भी आप लिख सकते हो and number आप दे सकते हो 111 and 1 so 1111 all the very best god bless you bye bye take care